Hello everyone. सो दोस्तों अगेन मैं आपके साथ हूँ with lecture number 23 and we will discuss just how to create NAT instance, right. Lecture number 22 में मैंने आपसे स्पेशली डिस्कस किया था कि बीपीसी में NAT Gateway का क्या यूज आपका होता है। तो दो पॉइंट्स स्पेशली मैंने वहाँ पे आपसे डिस्कस किए थे। NAT Gateway जो हम लोग यूज करते हैं बीपीसी में, प्राइवेट सबनेट्स पे या ऐसे सर्वर्स जिनके पास प्राइवेट आईपीज है, प्राइवेट सबनेट प्राइवेट आईपीज वाले सर्वर्स पे इंटरनेट अगर हमें चलाना होता है विद इन द बीपीसी, तो NAT Gateway हम लोग उसके लिए यूज करते हैं, ठीक है। एडब्ल्यूएस ने प्राइवेट सबनेट्स या प्राइवेट आईपी वाले सर्वर्स पे इंटरनेट चलाने के लिए दो यूटिलिटीज आपको अवेलेबल करा रखे हैं, ठीक है। सेम चीज हम चाहें तो NAT Gateway को यूज करके भी कर सकते हैं। We can just enable the internet private subnets में प्राइवेट आईपी वाले सर्वर्स पे with the help of NAT gateway. Same task आपको अगर विद इन द बीपीसी चाहिए तो आपके पास एक दूसरा यूटिलिटी भी अवेलेबल है by creating the NAT instance. यानी कि जो काम आपका NAT Gateway से हो रहा है, सेम चीज आप चाहें तो nat Instance को यूज करके भी आप कर सकते हैं। यानी कि दोनों का जो सॉल्यूशन हमें मिला है, NAT Gateway और nat Instance, दोनों से सेम चीज सेम सॉल्यूशन एडब्ल्यूएस हमें अवेलेबल करा के दे रहे हैं। ओनली डिफरेंस आपका ये है कि अगर आपके पास एंटरप्राइज सॉल्यूशंस की अगर मैं आपसे बात करता हूँ, बहुत बड़े नंबर्स में सर्वर्स आपके पास हैं जिन पे कि आपको इंटरनेट चलाना है प्राइवेटली, तब हम लोग NAT Gateway का यूज कर सकते हैं। और आपको अगर ऐसा लगता है कि I have the some development and testing kind of environment जहाँ पे आपके पास फाइव टू टेन सर्वर्स हैं, प्राइवेट सबनेट्स का पार्ट है, प्राइवेट आईपी उन पे आपने ले रखा है, आप चाहे तो उन स्मॉल इन्वायरमेंट्स वाले सर्वर्स पे जो लिमिटेड नंबर्स में आपके पास सर्वर्स हैं, by creating the NAT instance आप चाहे तो इंटरनेट रन कर सकते हैं। जो NAT Gateway आपको यूटिलिटी अवेलेबल करा के दे रहा है, सेम चीज we are getting with NAT instance. तो ओनली डिफरेंस है हमारा NAT Gateway आपके एक बड़े इन्वायरमेंट जहाँ पे सर्वर्स का काउंट आपके पास बहुत ज़्यादा है, तो AWS just providing scalability, service availability, high availability for the NAT gateway, because NAT gateway जो आपका एज ए सर्विस हमें मिल रहा है वो AWS manage service है। जबकि nat Instance की अगर मैं आपसे बात करता हूँ, it's a kind of customer manage environment.
यानी कि अगर आप एक बड़े इंफ्रा के लिए जहाँ पे सर्वर्स का काउंट बहुत ज़्यादा है, नेट इंस्टेंस अगर आप यूज करते हैं तो you may have the latency issues, speed bandwidth से रिलेटेड इश्यूज आपके पास हो सकते हैं, बिकॉज नेट इंस्टेंस का जो परफॉर्मेंस है कहीं ना कहीं इंस्टेंस के टाइप पर भी आप पर डिपेंड करता है। एग्जैक्टली नेट इंस्टेंस में AWS ने हमको नेटिंग के फीचर को ओएस लेवल से इंस्टॉल करके हमें दिया है। यानी कि जैसे आप एक EC2 इंस्टेंस को रन करते हैं with an operating system, same चीज नेटिंग आपका क्या है, एक प्रोग्राम है। तो AWS ने ओएस लेवल से नेटिंग के प्रोग्राम को आपको EC2 इंस्टेंस के अंदर इंस्टॉल करके दिया है। यानी कि ओवरऑल अगर आपके पास एक मिनिमल कॉन्फ़िगरेशन का इंस्टेंस टाइप आप नेट इंस्टेंस को रन करने के लिए अगर यूज करते हैं तो ट्रैफिक जो आपका प्राइवेट सबनेट्स के जितने भी सर्वर इंटरनेट को एक्सेस करेंगे, नेट इंस्टेंस के थ्रू ट्रैफिक जाना है और नेट इंस्टेंस के थ्रू ही ट्रैफिक आपका आएगा। तो बैंडविड्थ का इशू, बिकॉज NIC जो हमने लिया है that is minimal configuration up to one GBPS। जैसे अगर हम T type general purpose instance type अगर लेते हैं तो we are getting the minimal bandwidth speed with T type family, ठीक है। तो नेट इंस्टेंस का भी आपको एक कॉन्फ़िगरेशन uh, यहाँ पे देखना पड़ेगा। अगर बैंडविड्थ या लेटेंसी के इश्यूज आपको आते हैं तो आपको एक हायर कॉन्फ़िगरेशन का EC2 इंस्टेंस का जो टाइप है वो आपको चूज करना पड़ेगा। तो इस पर्टिकुलर लैब के थ्रू मैं आपको बस सिंपल ये बताने वाला हूँ कि नेट इंस्टेंस को हम लोग कैसे क्रिएट कर सकते हैं, how we can enable the internet for private subnets with the help of net instance, ठीक है। तो दोस्तों जो नेट गेटवे का रिक्वायरमेंट है कि नेट गेटवे बनाने के लिए आपके पास सबसे पहले एक elastic which is public IP और पब्लिक सबनेट होना चाहिए। सेम रिक्वायरमेंट हमारे पास नेट इंस्टेंस को क्रिएट करने का भी है, ठीक है। नेट इंस्टेंस एक आपका EC2 इंस्टेंस की तरह ही होता है। तो EC2 इंस्टेंस पे आपके पास ऑप्शन है, अगर आप इलास्टिक आईपी के थ्रू क्रिएट करना चाहते हैं, इलास्टिक आईपी आप अटैच कर सकते हैं नेट इंस्टेंस के साथ। पब्लिक आईपी आपको by default AWS subnet level से ऑलरेडी अवेलेबल करा के देता ही है, तो पब्लिक आईपी के थ्रू भी आप अपने नेट इंस्टेंस को क्रिएट कर सकते हैं। तो you have the two choices, या तो आप इलास्टिक आईपी नेट इंस्टेंस को दे दें या फिर पब्लिक आईपी जो नॉर्मल हमें मिलता है उसके थ्रू भी आप नेट इंस्टेंस को क्रिएट कर सकते हैं।
अगर यहाँ पे आप क्लियरली देखते हैं तो मैंने एक बीपीसी क्रिएट कर रखा है प्रॉड हाइफन के आर नेटवर्क, और जिसमें कि क्लास सी का network with slash twenty six C I D R block. I have total four subnets, जिनमें से सबनेट वन मेरा जो है इट्स माई पब्लिक सबनेट, ठीक है। Subnet two, subnet three and subnet four मेरे प्राइवेट सबनेट्स हैं, और मेरी रिक्वायरमेंट है कि इन तीनों ही सबनेट्स में से किसी एक सबनेट में मेरे को इंटरनेट चला के देना है। तो पब्लिक और प्राइवेट सीधा सा डिफरेंस, जिन सबनेट्स के राउटिंग टेबल में आईजीडब्ल्यू का रूट आपका ऐड है that is your public subnet, और जिन सबनेट्स के राउटिंग टेबल में आईजीडब्ल्यू का रूट ऐड आपका नहीं है दैट इज योर प्राइवेट, ठीक है। रूट अगर है तो पब्लिक और नहीं है तो प्राइवेट, ठीक है। तो नेट इंस्टेंस को जो मैं क्रिएट करने वाला हूँ इनसाइड सबनेट वन, और इंटरनेट जो मेरे को चाहिए I can just enable the internet inside subnet two, three and four, ठीक है। तो सबसे पहले बीपीसी का जो कॉन्फ़िगरेशन मैंने इस लैब में ले रखा है वो चीज़ मैं आपको शो कर देता हूँ। You can see here clearly I have one BPC with this CIDR block, और further I have created four subnets. अगर आप यहाँ देखते हैं subnet one, two, three and four, slash twenty six पे मैंने इस सबनेट्स को क्रिएट किया है, और चारों ही सबनेट्स के राउटिंग टेबल भी मैंने अपना अलग-अलग कर रखे हैं, ठीक है। तो आप अगर राउटिंग टेबल पे भी जाके देखते हैं तो I have the four custom routing tables. Subnet one का राउटिंग टेबल अलग है, सबनेट टू का राउटिंग टेबल अलग है, सबनेट थ्री का राउटिंग टेबल अलग है एंड सबनेट फोर का राउटिंग टेबल अलग है। सबनेट वन के राउटिंग टेबल में अगर मैं आपको एग्जिस्टिंग राउट्स को अगर डिस्प्ले करता हूं तो I have the default route added to subnet one routing table. IGW का रूट मैंने यहाँ पे ऐड किया है, that means this is my public subnet. और किसी भी सबनेट के राउटिंग टेबल को आप देखते हैं तो we have the default route exist, ठीक है, विच मीन्स कि subnet two, three and four are private subnets, subnet one is public subnet, ठीक है। एक आईजीडब्ल्यू भी मैंने बीपीसी से कनेक्ट कर रखा है just to receive the traffic over the internet for my BPC. सबसे पहले NAT Instance को हम लोग कैसे क्रिएट करते हैं, तो आपको सिंपल करना क्या है, कम्युनिटी AMIs में जाके आप यहाँ पे सिंपल टाइप करेंगे नेट, ठीक है। तो किसी भी इमेज में अगर आपको ये नेट कीवर्ड यहाँ पे दिखाई देता है तो एक सर्वर पहले विद दिस नेट AMI आप क्रिएट करेंगे। तो AWS ने OS लेवल से नेटिंग का जो प्रोग्राम होता है वो आपको इंस्टॉल करके दिया है। अब NAT Instance का इंस्टेंस का टाइप आप क्या चाहते हैं, तो इसका जो कॉस्ट जो आपका होता है, जनरली NAT Gateway का कॉस्ट दो चीज़ों पे डिपेंड करता है। NAT Gateway को जितनी देर हम अवेलेबल करके रखते हैं, अवेलेबिलिटी चार्ज भी है, प्लस डेटा ट्रांसफ़र कॉस्ट भी हम लोग देते हैं। तो यहाँ पे अवेलेबिलिटी या डेटा ट्रांसफ़र कॉस्ट का बिलिंग नहीं है। EC2 सर्विस का जैसे नॉर्मल बिलिंग सिस्टम आपका होता है, पर मिनट जितना आप EC2 इंस्टेंस को रन करते हैं उतना कॉस्ट हम AWS को EC2 इंस्टेंस का देते हैं, और उसमें भी इंस्टेंस का टाइप हमने जो लिया है उसके अकॉर्डिंग आपका कॉस्ट डिपेंड करता है। तो अब आप ये देख लें, स्पेशली NAT Instance में जो कॉन्फ़िगरेशन जो मायने रखता है वो नेटवर्क NIC का मायने रखता है। तो आपको लगता है कि सर मेरे को NIC लेवल से अप टू 5 गीगाबिट का स्पीड मेरे को चाहिए, तो आप किसी हायर NAT Instance का जो टाइप है, इंस्टेंस का जो टाइप है उसको आप चूज कर सकते हैं। We are doing the demo lab, तो I will just create NAT instance with the T two dot micro. अब यहाँ पे एक चीज बस हमें ध्यान रखना है, जिस VPC में आप इंटरनेट चलाना चाहते हैं, सबनेट में, प्राइवेट सबनेट्स में, सबसे पहले आपको VPC को सेलेक्ट करना है और I am just creating the NAT instance. तो हमें ध्यान रखना है NAT Instance हमेशा जो हम लोग पार्ट बना के चलते हैं that should be the part of public subnet. तो सबनेट 1 जो मेरा है यहाँ पे पब्लिक सबनेट है, रेस्ट ऑफ द सबनेट्स जो मेरे हैं वो प्राइवेट हैं। पब्लिक आईपी की मेरे को रिक्वायरमेंट है, अगर आपको आगे चल के लगता है कि I will assign the elastic IP, तो इस ऑप्शन को आप डिसेबल करके चलें। मैंने जो चॉइस लिया है यहाँ पे, we are just doing the demo lab, तो हम लोग NAT Instance को during the instance creation I am just providing the public IP, ठीक है। स्टोरेज के एंड से कोई रिक्वायरमेंट आपका नहीं है, ठीक है, तो you can just keep it same. Tagging में आप सिंपल एक नेम यहाँ पे दे दें just to identify it. I am just giving the name, this is my NAT instance, ठीक है।
सिक्योरिटी ग्रुप में भी आप चाहे तो आ, जो आपका एग्जिस्टिंग सिक्योरिटी ग्रुप है, सो यहाँ पे ट्रैफिक के रूल्स अगर आप देखते हैं, all traffic, all protocol, all port range for every source, ठीक है। सिंपल आपको एक यहाँ पे वार्निंग दे रहा है, वॉल्यूम्स प्रोवाइड दी अवेलेबिलिटी, यानी कि आपको बोल रहा है कि रिकमेंडेशन आपका है कि आप एसएसडी के थ्रू आप सर्वर्स को क्रिएट करें, बट आपने जो चूज किया है विच इज मैग्नेटिक स्टैंडर्ड, ठीक है। तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम सेम ऑप्शन के साथ अपने इंस्टेंस को क्रिएट कर सकते हैं। यानी कि स्टोरेज की डिटेल्स में आप जाते हैं तो we will get the volume type GP2, ठीक है। एंड इंस्टेंस के डिटेल्स में आप अगर देखते हैं तो this will be the VPC and inside this subnet. So ये जो सबनेट मेरा है this is my public subnet, ठीक है। आप अपने सर्वर को नॉर्मली क्या कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। और क्रिएट करते समय you can just create the new key pair for this NAT instance and यहाँ से आप अपना सिंपल NAT Instance का जो पैम फाइल है, इवन हम लोग NAT Instance को लॉगिन करके नहीं चेक करते, फिर भी कोई यूज केस आपके सामने आता है तो आप आराम से क्या कर सकते हैं, NAT Instance को जस्ट आप एक बार क्या कर लें, किसी प्राइवेट की के थ्रू क्रिएट कर लें, ठीक है। तो NAT Instance आपका क्रिएट होने के बाद ओनली जो हमें अभी वेरिफिकेशन करना है, तो NAT Instance का कॉन्फ़िगरेशन अभी स्टिल पेंडिंग है आपका, ठीक है। करना क्या है हमें, सिंपल आप एक्शंस में जाएंगे एक बार, नेटवर्किंग में जाके we have the one option change source destination check, ठीक है। तो आपको एग्जैक्टली करना क्या है कि आपका जो ये सोर्स एंड डेस्टिनेशन चेक वाला जो सेटिंग होता है, अगर नॉर्मल EC2 इंस्टेंस की हम लोग बात करते हैं और NAT Instance पे इस कॉन्फ़िगरेशन की अगर हम लोग बात करते हैं, तो इस पैरामीटर को हमें थोड़ा सा एक तरीके से, अगर आप यहाँ पे एक, एक मैसेज भी लिखा है, if this is a NAT instance you must stop source destination checking. A NAT instance must be able to send and receive traffic when the source and destination is not itself, ठीक है। तो अभी इस ऑप्शन को मैं स्टॉप नहीं कर रहा हूँ। Let's create one another instance जहाँ पे हमें एग्जैक्टली आप समझ लें कि हमें इंटरनेट चलाना है, ठीक है। तो NAT Instance को सबसे पहले हम लोग लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने से पहले what I am doing, I am just creating the PPK file.
सो ये पीपीके फाइल वगैरह हम लोग कैसे क्रिएट करते हैं, सारे स्टेप्स मैंने आ, पिछले लेक्चर्स में ऑलरेडी आपको बता रखे हैं, तो एक बार पिछले रिकॉर्डिंग्स को आप गो थ्रू कर लें, ठीक है। सिंपली मैंने NAT Instance के पब्लिक आईपी को कॉपी किया and I am just taking login to this NAT instance, और सिंपली यहाँ पे एक प्राइवेट की फाइल मैं दोस्तों बिल्ड कर लेता हूँ, just to log in the server जो प्राइवेट सबनेट्स में होंगे, तो उन सर्वर्स को लॉग इन करने के लिए I am just creating the private key file, ठीक है। तो प्राइवेट की फाइल आपको सिंपल क्या करना है, जो पैम फाइल आपने बनाया था अभी, ठीक है, पैम फाइल को सिंपली आप अपना सिस्टम में एक नोटपैड के फाइल में सिंपली एज अ फाइल आप लॉगिन करें, कंट्रोल ए कंट्रोल सी, और यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर दें कंप्लीट कंटेंट को without making any change, and you can just C H mode four double zero and private key, ठीक है। इसके बाद जल्दी से आप एक सर्वर क्रिएट करें प्राइवेट सबनेट में, तो सिंपली किसी भी एएमआई को चूज करके एक अमेज़न लिनक्स के साथ एक नॉर्मल इंस्टेंस हम लोग जैसे क्रिएट करते हैं, और inside the custom VPC and I am just creating inside subnet two, I am not taking any public IP. तो यही टेस्टिंग हमें करना है कि with private IP with the help of NAT instance हमको इंटरनेट चलाना है। तो यहाँ पे एक नेम मैं दे सकता हूँ, this is my private server, ठीक है। I am choosing the default security group of the VPC and same key pair को जो मैंने NAT Instance के लिए यूज किया था, I am just using for this server also, ठीक है। प्राइवेट सर्वर का अगर आप डिटेल चेक करते हैं तो we don't have the public IP, we have only private IP, ठीक है। सो व्हाट I am doing, सबसे पहले फ्रॉम द NAT Instance, ठीक है, I am just taking login to this server, S S H hyphen I private key E C two hyphen user at the rate एक बार सबसे पहले आप आ, पिंग कमांड के थ्रू सर्वर का स्टेटस आप चेक कर लें, तो सर्वर एक्टिव है, अभी आप लॉग इन कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये वाला जो सर्वर है, this is my private server जो कि प्राइवेट सबनेट में है। अगर मैं यहाँ पे बाय डिफॉल्ट इंटरनेट चेक करता हूँ, there is no response from the internet. तो विदाउट हैविंग NAT Gateway इस वाले सर्वर पे मेरे को इंटरनेट चलाना है, ठीक है। सिंपली हमने क्या करना है, NAT Instance पे एक कॉन्फ़िगरेशन है, प्राइवेट आईपी वाले सर्वर पे भी अगर आप ये चीज़ चेक करते हैं, change source destination check already आपका इनेबल होता है, ठीक है। तो हमें करना क्या है, NAT Instance पे इस ऑप्शन को हमें क्या करना है, सबसे पहले डिसेबल करना है, ठीक है। तो नेटवर्किंग में जाके जस्ट इस वाले ऑप्शन को आप क्या कर देंगे, सेव, ठीक है। तो सोर्स एंड डेस्टिनेशन चेक का ऑप्शन जो है NAT Instance पे एनआईसी लेवल से आपका क्या होना चाहिए, डिसेबल होना चाहिए बाय डिफॉल्ट, ठीक है। इसके बाद अब आपको ये चीज ध्यान रखना है कि जिस सबनेट के सर्वर्स पे आपको इंटरनेट चलाना है, find out the routing table first. तो दिस इज माई सर्वर और ये सर्वर मेरा सबनेट टू का पार्ट है। NAT Instance मैंने जो क्रिएट किया है वो सबनेट वन में, which is my public subnet, और प्राइवेट सर्वर जो मेरा है ये सबनेट टू का पार्ट है and it's created inside the private subnet. तो सबनेट टू की राउटिंग टेबल अगर मैं आइडेंटिफाई करता हूँ, सबनेट टू पे आप गए, राउटिंग टेबल आपने देखा, इट्स सबनेट टू आर टी, ठीक है। करना क्या है आपको, सिंपल सेम राउटिंग टेबल में जाके एक सिंपल आपको रूट ऐड करना है फॉर NAT Instance. तो रूट ऐड करने से पहले NAT Instance का जो नेटवर्क इंटरफेस आपको मिला है, just find out the interface ID, तो जिसके लास्ट में थर्टी वी टू है, इसकी आपको जरूरत अभी होगी while you are adding the route, ठीक है। तो आपने करना क्या है, just simply add zero dot zero dot zero which is for the internet. और यहाँ पे लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था NAT Gateway हम लोग एग्जिट इंटरफेस लेते हैं टारगेट में। Now we will take network interface, और नेटवर्क इंटरफेस में आपको ये वाला इंटरफेस क्या करना है, ऐड करना है, ठीक है। And here just you will just you will just save the changes. यानी कि सिंपली मैंने अब बोला कि आपको अगर इस वाले नेटवर्क को छोड़ के अगर किसी भी अलग डेस्टिनेशन पर ट्रैफिक देना है तो you will send the traffic over this network interface. और ये वाला इंटरफेस जो है this is pointing to my NAT instance, ठीक है। तो अभी अगर आप यहाँ पे गूगल डॉट कॉम पिंग करते हैं तो आराम से अभी आपके पास रेस्पॉन्स है, यानी कि जो चीज हमको NAT Gateway के थ्रू मिल रहा था same thing we are getting with the help of NAT instance. तो ट्रैफिक का फ्लो आज भी दोस्तों वही है। अगर मैं आपसे बात करता हूं तो हमने एक NAT Instance क्रिएट किया है। NAT instance is placed inside the public subnet और यहाँ पे हमको इंटरनेट चलाना है। Traffic is going NAT instance पे गया, पब्लिक सबनेट में गया, आईजीडब्ल्यू पे गया, इंटरनेट पे गया, अगेन आईजीडब्ल्यू के पास आया, आईजीडब्ल्यू से NAT instance and then on server, ठीक है। तो इस लैब में सिंपली मैंने आपको बताया है कि अगर आपको NAT Gateway का भी एक customer kind of manage environment AWS में चाहिए, अल्टरनेट सॉल्यूशन हमारे पास है by creating the NAT instance. जो जो काम हम लोग NAT Gateway की हेल्प से कर रहे हैं वही चीज हम लोग आज कर पा रहे हैं with the help of NAT instance. But छोटे एनवायरनमेंट्स में, development and testing kind of environments में हम लोग यूज कर सकते हैं NAT Instance का, ठीक है। सो, इस लैब में बस इतना ही है। Thanks for watching.